Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa ki rasoi. तो आज हमारी रसोई में बनने जा रहे हैं साउथ के बहुत ही ज़्यादा फेमस केले के पकोड़े, यानी कि कच्चे केले के पकोड़े। तो ये मैंने यहाँ पे दो कच्चे केले ले लिए हैं, जिसका छिलका निकाल दूँगी और इसे पतले पतले स्लाइस में कट कर दूँगी। हमेशा ध्यान रहे, आलू के पकोड़े हो चाहे केले के पकोड़े हो, इनके जो लेयर है यानी कि स्लाइस जो है पतले पतले कट करने हैं आपको, ज़्यादा थिक नहीं रखना है। तो इन्हें आप चाहो जैसे कट कर सकते हो, या तो आप इस टाइप से गोल गोल भी कट करके ले सकते हो। जिस टाइप से हम आलू को कट करके आलू के पकोड़े बनाते हैं सेम उस टाइप से भी आप कट कर सकते हो, या फिर इस तरह से लंबे लंबे स्लाइस में भी कट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे तीन टाइप में कट करके ले लिए हैं। अब हम यहाँ पे लेंगे बेसन और बेसन के अंदर हम डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इसके अंदर डाल देंगे अजवाइन। अजवाइन जो है डाइजेशन में हेल्प करती है और बेसन हो सके जब तक आप थोड़ा सा मोटे वाला इस्तेमाल कीजिए। एक हरी मिर्ची बारीक कट करके डाल देंगे। खाने का सोडा यानी कि मीठा सोडा ऐड कर देंगे और थोड़े से धनिया पत्ता ऐड कर देंगे और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका घोल बना लेंगे। घोल जो है आपको पतला नहीं बनाना है, तो इस तरह से पानी ऐड कीजिए। तो ये देखिए, ये हमारे बेसन का घोल जो है बनके रेडी हो चुका है। ये सारा प्रोसीजर करने से पहले हमने तेल को जो है गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अब हम क्या करेंगे ना, इन केलों के स्लाइस को जो है इस तरह से बेसन के अंदर डाल के छोड़ देंगे। जैसे ही तेल गर्म होगा हम उसके अंदर फटाफट ऐड करते जाएंगे। वीडियो दोस्तों अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल प्रेस करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। तो तेल गर्म हुआ या नहीं हम इस तरह से थोड़ा सा बैटर डाल के चेक कर लेंगे। तो देखा आपने कि जैसे ही बैटर जो है अंदर डाल रहे हैं एकदम तैर के ऊपर आ रहा है, इसका मतलब तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हम इस तरह से इन केले के पकोड़े को जो है तेल के अंदर छोड़ देंगे। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। इजी इजी रेसिपी आपको हमारे चैनल में बहुत सारी मिल जाएगी। अभी पकौड़ों का सीजन चल रहा है यानी कि बारिश का मौसम है और इस टाइप के अलग-अलग पकोड़े मिल जाए तो फिर क्या कहने। तो ये देखिए, तेल अच्छे से गर्म रहेगा तो पकोड़े जो है तेल कम सोकेंगे यानी कि तेल कम ऑब्जर्व करेंगे। और गैस की फ्लेम को हाई रखते हुए हम इस टाइप से पकौड़ों को तल के ले लेंगे। वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइए। और इसे आप चटनी केचप किसी के साथ भी सर्व कर सकते, रेसिपी भी आपको हमारे चैनल में मिल जाएगी। तो ये देखिए, मैंने पतले पतले कट किए थे तो आप देख पा रहे हैं, कट करके बता रहे हैं कि अंदर से भी बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं। धन्यवाद।